राम राम जी सारे ने सो welcome back. Ram Ram ji सारे ने। तो भाई बात ऐसी है कि आज उन दिनों में से एक दिन है जब कभी कभी रिग्रेट होता है क्यों उन कुछ दिनों में से एक दिन ये भी है कि जब हमें लगता है कि भाई गलती होगी शायद इस देश में आके, तो क्यों ऐसा, किस लिए, इस वीडियो में थोड़ा बहुत उस पर बात करेंगे। और मेरी अटायर को देख के कोई लॉयर ना समझ जाना, I am working in security, security की जॉब। तो आज घर जाने से पहले इस बात पे थोड़ा डिस्कस करना बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये फेज़ हर किसी की लाइफ में आता है, बार बार आता है, बहुत बार आता है। तो जिससे बोलते हैं ना it's a trap, तो वो सच है। सब कुछ मिलेगा यहाँ, सब कुछ, पैसा, दौलत, शोहरत, लड़की, ये वो जो भी चाहिए सब कुछ कमा सकते हो, पर जो चीज़ नहीं है वो है सुकून, वो है अपने, वो है फैमिली, वो फीलिंग वहाँ पे जो आती है वो यहाँ नहीं मिलेगी, कुछ भी हो जाए। तो कुछ उन दिनों में से ही एक दिन मैं भी एक फेस कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा कि चले इस पर थोड़ी बहुत बात की जाए। तो घर जाने से पहले इस पे अच्छे से हम थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे इस वीडियो में।
Town Hall, Swanston Street. Stop.
तो सुबह निकला था मैं घर से नियरली साढ़े आठ बजे, अभी शाम के सात बजे हैं। राम राम जी सर ने। तो हमने आज एक वीडियो शुरू करी थी जब मैं अपना शिफ्ट पे था। उस वीडियो को सोचा था कि उस वीडियो को अंजाम देंगे सिटी में ही, कहीं पे एक कोने पे बैठ के आराम से बात करी जाएगी, पर बारिश आ गई और तो उसकी वजह से थोड़ा भागना पड़ा। तो हमने इस वीडियो की शुरुआत की थी आज सुबह, जहाँ पे मैं ये बोल रहा था कि ऐसा एक दिन हर किसी की ज़िंदगी में, स्पेशली हर किसी से मेरा मतलब अभी इंटरनेशनल स्टूडेंट ही है, कि मे बी बहुत बार आता है, बहुत बार, मे बी किसी के लिए हर हफ्ते पंद्रह दिन बीस दिन, मतलब डिपेंडिंग। तो कभी-कभी रिग्रेट वाला एक वो फेज़ आ जाता है कि यार क्या मैंने ये डिसीज़न सही लिया है, मेरे को यहाँ आना चाहिए था, क्या मेरे को जो मैंने लाइफ चूज़ की है पसंद आई है या ना, शायद मैं इससे कुछ बेटर डिज़र्व करता था, कुछ भी इस तरह से रिग्रेट होता है, बहुत बार होता है। तो इसके बहुत सारे रीजंस रहते हैं, बहुत। तो शायद और लोग इस तरह की वीडियोस नहीं डालते, शायद इन बातों पे कभी बात नहीं करी जाती। तो मेरा मानना ये है कि इन्फॉर्मेशन ठीक है, इन्फॉर्मेशन देना हमारा, अगर कोई भी डाल रहा है इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, उसका फ़र्ज़ बनता है आपको राइट इन्फॉर्मेशन देना। तो इन्फॉर्मेशन में ये सारी चीज़ें भी बहुत ज़रूरी हैं। Your mental health, your social wellbeing, everything is important. तो बात ज़रा करते हैं इसी चीज़ से रिलेटेड, कुछ कुछ चीज़ों पे हम फोकस करेंगे जिनकी वजह से कभी-कभी या एक फ्रीक्वेंट टाइम के बाद कुछ ऐसे ख्याल आ जाते हैं कि लगता है यार इंडिया में ही बेटर थे, क्यों आ गए यहाँ। तो सबसे पहला रीज़न तो ऑब्वियसली फैमिली। तो जैसे वो अमरिंदर गिल के गाने में एक लाइन सुनी हो अगर आपने, मेरे को गाना नहीं आता but just feel that vibe. ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਵਿੱਚ ਸਾਥ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਸੁੱਖ ਨਾਲ ਚੰਗੇ ਯਾਰ ਮਿਲੇ, ਇੱਕ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਿਹਾ ਬਣ ਗਿਆ ਏ, ਇੰਨੇ ਮਿਲਣਸਾਰ ਪਰਿਵਾਰ ਮਿਲੇ। कुछ इस तरह से ही जो बोला गया है ना कि मुश्किलों में साथ देने वाले दोस्त मिल जाते हैं, यहाँ पे भी ऑब्वियस है मिल जाते हैं, पर फैमिली की कमी पूरी नहीं होती। तो माँ बाप, भाई बहन, रिश्तेदार, हमारा जिस तरह से मैं अठारह साल की उम्र में आया हूँ, तो मान लो कि एक बच्चा उसको तीन साल के बाद समझाने समझ आने लग जाती हैं चीज़ें। अभी तो आजकल के बच्चों को देखकर तो दो साल के बाद ही आप बोल सकते हो। तो जिसे एक बच्चे ने अपनी चार पाँच साल की उम्र से अठारह साल तक अपने फैमिली के साथ, रिश्तेदारों के साथ और जिस माहौल में वो रहा है, उससे यार एक ऐसे माहौल में हम आ जाते हैं कि एक कमरा, उस कमरे में शायद तुम्हारे साथ कोई शेयर करे, शायद तुम्हें अकेले रहना ज़्यादा बेटर लगे, डिपेंडिंग अपॉन योर प्रायोरिटीज़। तो लाइफ काफ़ी सीमित रह जाती है। हफ्ते में सात दिन है, सात में से दो दिन तीन दिन यूनिवर्सिटी असाइनमेंट्स ये वो, बाकी दिन शिफ्टें। तो प्लान्स बनते हैं, ये नहीं कि नहीं बनते, दोस्तों के साथ प्लान्स बनते हैं कभी, डिपेंड करता है वो भी हर एक इंसान के उस पर। पर यार वो एक सुकून नहीं है, मतलब जो एक मैं और मेरा दोस्त, बहुत ख़ास दोस्त मेरा, बहुत अजी अजीज नहीं, अजीज मित्र नहीं, जो भी बोलते हैं, मतलब मित्र, मैं उर्दू और वो मिक्स कर रहा हूँ बट समझ जाओ बात कि बहुत ख़ास दोस्त मेरा प्रज्वल, तो हम मतलब मैं बाइक लेके निकल जाता था, उसको घर से उठाया, घूम फिर रहे हैं ऐसे ही, मतलब यार वो छोटी छोटी चीज़ें होती थी, पैसे नहीं होते थे उस टाइम इतने जेब में, पर सुकून होता था एक, ठीक है। और अभी पैसे हैं, सब कुछ है, पर वो भी यहाँ पे आ भी जाएगा ना तो भी वो सुकून नहीं मिलने वाला। इवन हमारे पेरेंट्स भी यहाँ पे आ जाएं तब भी सुकून नहीं मिलेगा वो जो अपने घर में बैठकर रिश्तेदार, यार सारी चीज़ें हमारे लिए इम्पोर्टेंट हैं। ये सोशल वेल मतलब वेलनेस बहुत ज़रूरी है एक इंसान के लिए, और जिस तरह के सोशल एटमॉस्फेयर में हम लोग बड़े हुए हैं तो काफ़ी इम्पैक्ट डालती हैं चीज़ें। हम लोग क्या क्या सेक्रीफाइस नहीं करते, ठीक है, हमारी खुद की चूज़ की हुई ज़िंदगी है, we accepted, हम अपनी मर्ज़ी से आए हैं, we accepted, हम जो भी कर रहे हैं अपनी मर्ज़ी से कर रहे हैं, we accepted, यहाँ रहना हमारी खुद की चॉइस है, we accepted, हमारे पास वापस जाने का ऑप्शन है, we accepted. But यार अगर हम अपनी बात भी नहीं रख सकते तो क्या फ़ायदा ऐसे किसी भी चीज़ का। यार एक सिचुएशन है ये हमारे, I am not getting on to the point कि हम लोग यहाँ क्यों आते हैं, किस लिए आते हैं, किस रीज़न से आते हैं। मेरे को इतना पता है अगर यहाँ पे बंदा एक बिना सुबह खाए आठ घंटे दस घंटे बारह घंटे की शिफ्ट लगाता है, बीच में आधे घंटे का ब्रेक मिलता है, उसमें भी खाया नहीं खाया, तो वो अगर एक अठारह उन्नीस बीस साल का बंदा बंदी कोई भी लड़का लड़की कुछ भी अगर बारह बारह घंटे की शिफ्टें लगा सकते हैं तो वहाँ पर भी रहकर स्ट्रगल कर सकते हैं। सो, अभी बात ये नहीं है कि हम यहाँ क्यों आए, अगर क्यों वाली चीज़ नहीं है, हम यहाँ आ चुके हैं, तो बात ये है कि इन सारी चीज़ों को भी इम्पोर्टेंस देनी बहुत ज़रूरी है। मैंने देखा है अपने आसपास बहुत दुनिया में, मतलब यहाँ पे बहुत अपने आसपास के लोगों को ही देखा है जिन्हें हफ्ता हफ्ता हो जाता है, पंद्रह दिन हो जाते हैं, घर पे बात नहीं करते। ठीक है, उनकी अपनी वो एक बन जाती है चीज़ की काफ़ी लोग वहाँ से बिल्कुल तंग होके आते हैं कि ताने सुन सुन के दुनिया के और ये वो जो भी। बट एक पॉइंट पे जाके तो यार तुम्हें सोशल सर्कल चाहिए, तुम्हें एक सोशल अपना वो चाहिए। सोशल सर्कल का मतलब सिर्फ ये नहीं कि दारू पीने के लिए चार बंदे बैठ के हुड़दंग मचा रहे हो या ट्रिप्स पे जाना या ये सब। यार हमारा एक कल्चर है, हमारी एक पर्टिकुलर ऑथेंटिक एक वो चीज़ है जिसमें हमारे रिलेटिव्स, हमारे चाचा चाची, मामा मामी, बुआ वगैरह सब, सबका कहीं ना कहीं कोई अहमियत है। सी अभी हाथ पे राखी बांधी है, ये मैंने खुद से बांधी थी, इंस्टाग्राम पे मैंने वीडियो डाली है एक ऐसी। अब लोग बोलते हैं कि ऐसे डाल रहे हो ये वो, भाई यार अपने को अगर एक्सप्रेस भी ना कर सकें हम तो क्या फ़ायदा इस उसका। ठीक है, अगर कोई नहीं एक्सप्रेसिव नहीं करता वो, मैं अपने आप को समझता हूँ कि मेरे को एक्सप्रेस करने से खुशी मिलती है, खुशी ना भी सही at least I am able to bring out that feeling what I got inside camera के सामने या कुछ भी। At least I am appreciating people around me, at least I am making them feel कि I do miss them, to keep that bond alive, to keep that plant green, जो भी आप कंसिडर कर सकते हो। तो यार इन चीज़ों पे बहुत इम्पोर्टेंट है ध्यान देना एक डिसीज़न लेने से पहले कि आप australia, canada, यूएस कहीं पे भी आउट ऑफ इंडिया मूव कर रहे हो, कि आपका सोशल जो एक वो कह सकते हो आप उसको कि एक सोशल ग्राफ है, एक सोशल सर्कल है, एक सोशल एटीट्यूड है, वो बहुत चेंज होने वाला है। तो उन चीज़ों को ध्यान रखते हुए काफ़ी सारी चीज़ें आपको सहनी पड़ेंगी, एडजस्ट करनी पड़ेंगी। तो मिलते हैं लोग आपको हर तरह के मिलेंगे यहाँ पर, साथ निभाने वाले भी मिलेंगे। ज़्यादातर जनता वो मिलेगी जो जब तक वो साथ हैं, उनको आपसे काम है, तब तक दोस्त हैं, तब तक रिश्ता है, कोई भी रख लो आप एक्स वाई जेड कुछ भी एक दोस्त या दो भाई बोल लो, जो मर्जी बोलो, काम से काम रखने वाली 99% जनता मिलेगी। कुछ एक परसेंट, एक परसेंट मिलेंगे जिनके साथ you will feel that genuine connection, and उनके साथ भी चीज़ों को मैनेज करते हुए आपको बहुत सारी चीज़ें खुद से सीखनी पड़ेंगी, खुद से ध्यान रखनी पड़ेगी। जैसे कि हमारे में यार जिस उससे हम आते हैं ना कि एक खासकर लड़कों में रहती है चीज़ हमारे उधर कि बिल्स पे करने पे कि कोई चक्कर नहीं यार, और यारी दोस्ती में चलता ही हुआ है। पर यार यारी दोस्ती में भी एक लिमिट तक चीज़ें चलती हैं। सपोज़ आप चार लोगों का ग्रुप है, अब उस चार में से से कि दो बंदे ऐसे हैं कि जो हर बार इनिशिएटिव ले रहे हैं to carry out the things, to pay the bills, to like जो भी। तो ऑब्वियस सी बात है यार, किसी को ऐसे पैसे मांगना अच्छा नहीं लगेगा कि हाँ यार वहाँ गए थे पैसे। एक बार होगा, दो बार होगा, तीसरी बार खुद से ही बंदा प्लान बनाते हुए कहेगा नहीं यार आज तो मेरे को कहीं जाना है, काम है, ठीक है। ये इस तरह की चीज़ें। अच्छा, अगर साथ में घर शेयर कर रहे हो तो उनकी प्रायोरिटीज़ को भी एक प्रायोरिटी दी जाए, उनकी प्राइवेसी को भी समझा जाए। और काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो हम सोचते नहीं हैं कि मैटर करती हैं, बट वो एक टाइम निकल जाता है उसके बाद समझ आती है। तो इस एटीट्यूड में अपने आप को यहाँ पर ढालना काफ़ी इम्पोर्टेंट रहता है। तो वीडियो अभी भी लंबी खिंच रही है ये, पर यार मेरे को लगता है इन चीज़ों पे भी बात करी जानी चाहिए, क्योंकि इन्फॉर्मेशन से सारी चीज़ें नहीं चलती। Like we are social animals, तो ये सारी चीज़ें इमोशंस, फीलिंग्स और आपके एक्सप्रेशन, मतलब एक्सप्रेसिंग योरसेल्फ, एक्सप्रेशन से मेरा मतलब, और इस तरह की हर वो चीज़ मैटर करती है, क्योंकि एक इंसान हो, इंसानों के बीच में रहोगे, इंसान एक अगर एक्सप्रेस ही ना कर पाए खुद को तो there is not difference between like animal and जो भी। तो हम बात ये कर रहे थे कि रिग्रेट होता है कहीं, तो हम बात ये कर रहे थे कि काफ़ी बार रिग्रेट होता है इस वजह से कि यार ये सोच के नहीं आए थे ये कुछ भी, क्योंकि यार फैमिली से दूर रहना, मेरे को खुद को ढाई साल हो चुके हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो मैंने इन ढाई सालों में सीखी है, नेवर प्लान द थिंग्स कि ये कर दूंगा मैं और अगर ऐसा हो जाएगा ना अभी इतने टाइम तक, मतलब स्टॉप प्लानिंग समथिंग जो आपके हाथ में नहीं है, क्योंकि वहाँ पे जाके you get your sentiments hurt और काफ़ी चीज़ें हैं जो आपके हाथ में नहीं है। सारे लोग बोलते हैं work woman weather, I will say work, situations and your money.
ठीक है, you never know when is the last shift. Never know that if you are in a good situation, how and from where it can turn into a negative one. Third was money. You never know that if you have enough of savings, कहाँ से एकदम ऐसा खर्चा आ जाए कि you will be like what the hell. तो इन चीज़ों को टाइम के साथ हर बंदा अपनी एक पेस पे सीखता है और यहाँ पर रहकर आपको हर तरह का इंसान मिलेगा। आपकी चॉइस है खुद की, आप किस तरह के इंसानों के साथ अपना सर्कल बनाना चाहते हो। लड़कीबाज भी मिलेंगे, क्लबिंग वाले भी मिलेंगे, दारू पीने वाले भी मिलेंगे, मंदिर जाने वाले भी मिलेंगे, पूजा पाठ करने वाले भी मिलेंगे, इंटेलेक्चुअल टॉपिक्स पे बातें करने वाले भी मिलेंगे, ट्रिप्स वाले भी मिलेंगे, घर गृहस्थी की बातें करने वाले भी मिलेंगे, फालतू की और हरकतें करने वाले भी मिलेंगे। Choice is yours. What you will pick, you will have your own bouquet as per your choice of flowers or whatsoever you may try to call it. तो टॉपिक जो हमारा शुरू किया था वो था रिग्रेट। होता है कभी-कभी कि हाँ क्यों आ गए। जो सारी बातें मैंने की हैं मे भी आपको इररेलेवेंट लग रही हो, बट जैसे ही आप उस फेज़ में से निकल के आओगे ना, तब आपको सारी चीज़ें थोड़ी-थोड़ी समझ आने लगेंगी कि मैंने ये इस वीडियो में ऐसे बिट्स एंड पीसेस पिक कर करके क्यों बोले हैं सारी चीज़ों के। काफ़ी सारी बातें हैं जो मैं डायरेक्टली नहीं बोल सकता, ठीक है। तो I am trying to work on a project, a kind of a series. अगर सक्सेसफुल हुआ वो तो जिस टॉपिक से रिलेटेड हमने आज बात की है थोड़ी बहुत, उस पे एक बहुत खतरनाक चीज़ शायद मैं लेके आ पाऊँ, जिससे काफ़ी एक माइंडसेट में लोगों के सोचने को एक मतलब, ठीक है, you got so and two platforms, either this और that, maybe that will create a third one, अगर भगवान ने साथ दिया कि इधर दिस और दैट, अगर ये दो नहीं तो इस तरह से भी चीज़ों को सोचा जा सकता है। Especially related to studying abroad, it is international student life, along with some other aspects related to your, so जो भी मैंने बात की है इस वीडियो में थोड़ा बहुत उससे रिलेटेड। तो Thank you for tolerating me till here. कुछ छोटी मोटी बातें करनी थी इस वीडियो में, और एक वीडियो मैं इससे पहले डालूँगा शायद या बाद में, और एक वीडियो और है काफ़ी important related to Victorian driving licence, वो मैं शायद इसके बाद डालूँगा। तो अगर आपको एक ना मेरी वीडियो के कमेंट में किसी ने कमेंट किया था, underrated channel you deserve more views करके कुछ ऐसा सा, तो मेरे को पढ़ के थोड़ा लाइक अच्छा महसूस हुआ कि चलो किसी एक इंसान को तो लगा कि शायद मैं अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाए हैं। मतलब आई एम नॉट सेइंग कि व्यूज़ वगैरह का कुछ, बट एटलीस्ट अगर आप लोग कोई वीडियो देख रहे हो और सामने वाला इंसान अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि वो कुछ भी चीज़ को ऐसे ना छोड़े, कि अपनी तरफ से हर पॉसिबल पीस को उठाए ताकि आपको शायद एक नेगेटिव सिचुएशन से बचाया जा सके, तो यार थोड़ा अप्रिशिएट करना बनता है, थोड़ा अप्रिशिएट, जस्ट एक कमेंट, एक लाइक। मतलब यार मेरे को व्यूज़ की नहीं है वो कि हाँ व्यूज़ आने चाहिए वो, बट सिर्फ लाइक एक इंसान भी अगर वीडियो पे कमेंट कर देना कि हाँ मेरे को ये पार्ट अच्छा लगा या जो भी, इवन क्रिटिसाइज़ भी करना है तो क्रिटिसाइज़ भी करो, एट दैट्स फाइन। तो एक्सप्रेस करो खुद को थोड़ा सा ना। तो जय श्री राम, बहुत बहुत धन्यवाद आपका अगर आपने मेरे को अभी तक टॉलरेट किया है। Thank you.